नमस्कार, आप देख रहे हैं india tv, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। ईवीएम का लॉक खुलने का काउंटडाउन शुरू हो चुका है, इंतजार है कल की सुबह का। जी हां, बेचैनी बढ़ रही होगी आपकी भी, हमारी भी और तमाम उन राजनेताओं की भी जिनकी किस्मत उन ईवीएम में लॉक है जिसका ताला खुलेगा कल सुबह जब काउंटिंग शुरू होगी। लेकिन काउंटिंग से पहले उत्तर प्रदेश का Exit Poll क्या कह रहा है, उत्तर प्रदेश की एक एक VIP सीट का हाल हम लगातार आपके सामने रख रहे हैं। योगी के मंत्री कहां जीत रहे हैं अब ये आपको बताएंगे, कहां पर टफ फाइट में फंसे हुए हैं, अखिलेश के सिपाह सालार की रिपोर्ट क्या है, आपको एक एक करके बताएंगे। और ये जो पूरा आप वॉल देख रहे हैं, बीजेपी की VIP सीट, जो 30 VIP सीट जहां पर आ, योगी सरकार के मंत्री चुनावी मैदान में हैं। और सबसे पहले हम बात कर रहे हैं गोरखपुर शहर सीट की, जो कि खुद मुख्यमंत्री की सीट है। आइए आपको बताते हैं कि यहां पर चुनावी जंग कैसी है। तो तस्वीर आपके सामने, गोरखपुर शहर सीट जहां से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद चुनावी मैदान में है। अब आप भी जानते हैं लड़ाई कांटे की नहीं है, योगी आदित्यनाथ का ये गढ़ है, मठ से तमाम लोगों का जुड़ाव है। ऐसे में सुभावती शुक्ला चुनौती दे पाएंगे ये कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि यहां पर जीत तो बीजेपी की ही तय है। विश्लेषक और जानकार ये कह रहे हैं कि उनकी नजर इस बात पर है कि योगी आदित्यनाथ कितने मार्जिन से जीतेंगे, फासला कितना बड़ा होगा, ये फिगर कितना बड़ा होगा, इस पर हम बात करेंगे। तो गोरखपुर शहर सीट जहां से योगी आदित्यनाथ अपनी जीत दर्ज कर रहे हैं, Exit Poll ये कहता है, लेकिन जीत का मार्जिन कितना बड़ा होगा, नजर इस बात पर। अब बात करते हैं केशव प्रसाद मौर्य की भी। सिराथू सीट, आइए देखते हैं सिराथू सीट का Exit Poll क्या कहता है। उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी सीएम केशव प्रसाद मौर्य, जिन्हें डॉक्टर पल्लवी पटेल, जो कि अनुप्रिया पटेल की बहन है, वो चुनौती दे रही है केशव प्रसाद मौर्य को। यहां पर बीजेपी जीतती हुई नजर आ रही है। इसमें आपको ध्यान होगा जब ओपिनियन पोल चल रहा था तो ये चर्चा चल रही थी कि जितने पिछड़ा वोट है वो पल्लवी पटेल काटेंगी, लेकिन केशव प्रसाद मौर्य अपनी जीत को लेकर बड़े आश्वस्त थे। जितने भी इंटरव्यूज उन्होंने दिए, जितनी पब्लिक अपीयरेंसेस में वो नजर आए, आश्वस्त नजर आ रहे थे। Exit Poll यही कहता है कि यहाँ पर बीजेपी का जीतना मुश्किल नहीं है, लेकिन अब होगा क्या ये कल आपको पता चलेगा जब ईवीएम का लॉक खुलेगा। अब सिराथू के बाद बात करते हैं आ, योगी सरकार के ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा की, जो कि मथुरा सीट से चुनावी मैदान में है। कृष्ण की नगरी है, जबरदस्त जान झोंकी। खुद अमित शाह भी यहाँ पर चुनाव प्रचार करने पहुंचे थे, पर्चे बांटते हुए दिखाई दिए थे, उन्हें चुनौती दे रहे हैं देवेंद्र अग्रवाल, और यहाँ पर जीत भारतीय जनता पार्टी की तय होती नजर आ रही है। तो ये मथुरा का Exit Poll कहता है यहाँ पर श्रीकांत शर्मा जीत रहे हैं।
अब देखिए अगली सीट, जौनपुर सीट। जौनपुर में क्या हाल है? जान, जौनपुर में गिरीश चंद्र यादव भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट और उनका मुकाबला समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट अरशद खान के साथ। गिरीश चंद्र यादव जौनपुर में बीजेपी की ये सेफ सीट कही जाती है। यहाँ से बीजेपी के जो उम्मीदवार चुनावी मैदान में होते हैं वो जीत दर्ज करते हैं और कुछ वैसा ही दिखाई दे रहा है गिरीश चंद्र ठाकुर के लिए, यादव के लिए कोई बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। भारतीय जनता पार्टी यहाँ से जीत दर्ज कर सकती है। Exit Poll ये कहता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए यहाँ पर जीत नजर आ रही है। तो चलिए हम चर्चा को भी आगे बढ़ाएंगे, कुछ और सीटों को भी हम आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी की ओर से के के शर्मा जुड़ गए हैं, साथ ही समाजवादी पार्टी की ओर से भुवन जोशी हमारे साथ जुड़ गए हैं। इसके अलावा पॉलिटिकल एनालिस्ट शांतनु गुप्ता हमारे साथ हैं और संजीव श्रीवास्तव सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ हैं। रोहन दुआ, हर्षवर्धन त्रिपाठी भी थोड़ी देर में हमारे साथ जुड़ जाएंगे। संजीव जी, बहुत बहुत स्वागत आपका india tv पर। यूपी की VIP सीटों में वो भी वो सीटें जहां पर भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज चुनावी मैदान में हैं, हम उसकी चर्चा कर रहे हैं। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि क्या योगी आदित्यनाथ जीतेंगे या नहीं जीतेंगे तो आप भी बोलेंगे मीनाक्षी ये क्या सवाल हुआ। तो मैं इसलिए आपसे ये पूछती हूँ कि जीतेंगे तो कितने बड़े मार्जिन से जीतेंगे, आपको क्या लगता है?
भाई देखिए, जो मैं गोरखपुर गया भी था, उस, उस इलाके में हम लोग थोड़ा घूमे भी थे। एसपी वाले बड़ी अच्छी टक्कर देने की प्रयास कर रहे हैं, लेकिन योगी आदित्यनाथ जी का एक बड़ा, न सिर्फ वो अभी चीफ मिनिस्टर हैं, आ, उस क्षेत्र के बहुत लोकप्रिय लीडर हैं, मठ के नेता हैं, और एक उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है, कितनी बार तो वो एमपीज रह चुके हैं, चार या पांच बार एमपीज एमपी रह चुके हैं। पहली बार सिटिंग चीफ मिनिस्टर कोई वहां से चुनाव लड़ रहा है, तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छे बहुमत के साथ, काफी प्रचंड बहुमत के साथ योगी आदित्यनाथ जी की जीत होनी चाहिए, ऐसा लगता है। वो उनका इलाका है, उनका क्षेत्र है, उनका अड्डा है, उनका दबदबा है, तो उन, उनकी जगह है, तो उसमें तो कोई बहुत ज्यादा कंफ्यूजन नहीं है।
और इसके अलावा अगर सिराथू की बात करें, डॉक्टर पल्लवी पटेल, कृष्णा पटेल की बेटी अनुप्रिया पटेल की बहन को केशव प्रसाद मौर्य के खिलाफ मैदान में उतारना, पिछड़े वोट कट जाएंगे, जो रणनीति बनाई वो बेशक एक अच्छी रणनीति के तौर पर विश्लेषक कह रहे थे, लेकिन यहां पर हमारा Exit Poll तो ये कहता है कि जीत मुश्किल नहीं केशव प्रसाद मौर्य की। संजीव जी,
आप मुझसे कह रही हैं?
जी जी, आप ही से मेरा सवाल था कि केशव प्रसाद मौर्य की जीत मुश्किल Exit Poll में दिखाई नहीं देती, लेकिन जिस वक्त ये ओपिनियन पोल तय किया जा रहा था, चर्चाएं चल रही थी कि शायद वो पिछड़ा वोट कटेगा और पल्लवी पटेल को उस चुनावी मैदान में लाने का मकसद ही ये था केशव प्रसाद मौर्य को कमजोर करना।
नहीं, बिल्कुल सही बात है। केशव प्रसाद मौर्य के साथ असल में एक तो पुरानी दुविधा चल रही है और पुरानी दुविधा उनकी यह है कि पिछले चुनाव में एक बड़ा वर्ग था जो केशव प्रसाद मौर्य को मुख्यमंत्री की तरह से देखता था in the run up to elections. तो किस तरह की चर्चा थी कि ओबीसी चेहरे को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, जो तीन चार संभावित नाम थे और वो वहां पे आ, प्रदेश अध्यक्ष थे उस समय बीजेपी के। तो एक तो दो तीन साल शुरू में तो उनकी यही सेटबैक रहा व्यक्तिगत स्तर पे कि मुख्यमंत्री नहीं बने और फिर उप मुख्यमंत्री बने, लेकिन उप मुख्यमंत्री किसके बने? योगी आदित्यनाथ जी के, जो इतने आ, काफी उन्होंने पावर को सेंट्रलाइज किया है, ये उनकी छवि और उनके प्लस और माइनस दोनों का हिस्सा है। तो थोड़ा केशव प्रसाद मौर्य को फिर स्वामी प्रसाद मौर्य का जिस तरह से एग्जिट हुआ तो थोड़ा उनके उन वोट्स पे भी कमी आई, लेकिन फिर भी मेरा मानना है कि केशव प्रसाद मौर्य को अभी भी एक एज है वहां पे। और
भुवन जोशी हमारे साथ जुड़े हुए समाजवादी पार्टी के नेता हैं आप। आ, आ, भुवन जी, आप सुन रहे हैं हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार संजीव जी कह रहे हैं कि आ, कोशिश आप लोगों ने बहुत अच्छी की, लेकिन india tv का जो Exit Poll इस वक्त हम आपके सामने रख रहे हैं, केशव प्रसाद मौर्य के लिए जीत मुश्किल नजर नहीं आ रही है, Exit Poll कम से कम ये कह रहा है।
देखिए, मैं कहना चाहता हूँ कि आपका जो Exit Poll है, बहुत जिम्मेदारी से कहना चाहूँगा कल ये एग्जिट हो जाए, क्योंकि हमने लगातार यहाँ पर माननीय अखिलेश यादव जी ने वहाँ के किस उत्तर प्रदेश के किसानों की, मजदूरों की, युवाओं की, दिव्यांगों की।
माफ कीजिएगा भुवन जी, आपने ऐसी बात से अपनी बात की शुरुआत कर दी। अब करहल से हमारा Exit Poll ये बता रहा है कि अखिलेश यादव जीत रहे हैं, कर, हम बता रहे हैं जसवंत नगर से आ, चाचा जी वहां से आप जीत रहे हैं, तब आप बोल दीजिए कि वो भी नहीं जीत रहे हैं, ये भी Exit Poll एग्जिट ही साबित होगा।
देखिए, थोड़ा सा धैर्य रखने की आवश्यकता है, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। निश्चित तौर पे माननीय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं और समाजवादी पार्टी की गठबंधन की सरकार बनने जा रही है।
नहीं, मेरा मेरा सिराथू को लेकर आपसे कमेंट था और फिर चलिए कोई बात नहीं। अब हमारे साथ स्टूडियो में हर्षवर्धन त्रिपाठी भी जुड़ गए हैं, हम आपकी भी राय लेंगे। शांतनु गुप्ता भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, लेकिन उससे पहले दो तीन कुछ सीटें और आपके सामने रख देते हैं। अब हम बात करते हैं, देखिए तीन सीटें हमने आपको बताई, गोरखपुर शहर की बात की, सिराथू की बात की, मथुरा की बात की, जौनपुर हम दिखा चुके हैं, गिरीश चंद्र यादव यहाँ से भारतीय जनता पार्टी जीत दर्ज करी है। जौनपुर के बाद अगली सीट दिखाएं, इसके बाद अगली सीट की हम बात करेंगे। तमाम वो सीटें हैं जहां से भारतीय जनता पार्टी पूरी ताकत के साथ लड़ भी रही है और यहां पर उनका जीत का इतिहास भी रहा है। बिलासपुर की बात करें, बलदेव सिंह औलख भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार यहां से जीत रहे हैं।
ऋषि, ऋषि, ऋषि।
अमरजीत सिंह यहां पर चुनावी मैदान में समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट, लेकिन जीत बलदेव सिंह औलख की बिलासपुर सीट से नजर आ रही है। अगली एक और सीट हम दिखा देते हैं, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की हम बात कर लेते हैं। लखनऊ कैंट जो कि सेफ सीट कही जाती है भारतीय जनता पार्टी के लिए। आप जानते हैं रीता बहुगुणा जोशी यहां से चुनाव लड़ी, इस बार कयास ये लगाए जा रहे थे कि शायद यादव परिवार की बहू अपर्णा यादव को यहाँ से टिकट दिया जा सकता है, लेकिन ब्रिजेश पाठक को यहाँ से टिकट दिया गया और चुनाव वो जीतते हुए नजर आ रहे हैं। Exit Poll ये कहता है सुरेंद्र गांधी यहाँ से हार जाएंगे, हार सकते हैं, ब्रिजेश पाठक की जीत हो सकती है। मैं जल्दी से लखनऊ कैंट पर एक रिएक्शन ले लूं। हमारे साथ हर्षवर्धन त्रिपाठी स्टूडियो में जुड़े हुए। हर्ष जी, लखनऊ कैंट और ये एक ऐसी सीट थी, सेफ सीट, इसलिए अपर्णा यादव के लिए भी यहीं से चर्चा चल रही थी। रीता बहुगुणा जोशी ने यहां तक कि अपना नाम पीछे करके अपने बेटे का नाम आगे करने की बात कर दी थी, क्योंकि वो जानते हैं यहां से जो लड़ेगा वो जीतेगा। ब्रिजेश पाठक की जीत को लेकर कोई शंका?
नहीं, मुझे नहीं लगता है कि कोई लखनऊ कैंट पर भारतीय जनता पार्टी को कोई शंका जैसी है। और रीता बहुगुणा जोशी भी, चूंकि अब वो इलाहाबाद से सांसद हैं, लेकिन पुत्र मोह था उनका और बाद में तो उनके बेटे ने बाकायदा समाजवादी पार्टी के मंच पर जाकर एक तरह से सदस्यता भी ग्रहण कर ली है। और उस सीट की जो कहें कि कॉन्स्टिट्यूएंसी की अगर ताकत के लिहाज से देखें तो पहाड़ी मतदाता है, सवर्ण मतदाता है, तो कुल मिला के भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत अच्छी स्थिति है। ब्रिजेश पाठक के लिए कोई मुश्किल नहीं है।
ऐसी एक और सीट है लखनऊ पूरब की सीट, वो भी बता देते हैं। लखनऊ पूर्व की सीट जो कि भारतीय जनता पार्टी के लिए मजबूत कही जाती है, यहां से आशुतोष टंडन चुनावी मैदान में, और आप जिन्हें समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता के तौर पर तमाम मंचों पर देख रहे थे अनुराग भदौरिया, एकाएक इन्हें टिकट दिया गया और भारतीय जनता पार्टी के एक स्ट्रांग चेहरे आशुतोष टंडन के खिलाफ अनुराग भदौरिया चुनावी मैदान में उतरे। Exit Poll ये कहता है कि यहां से जीत भारतीय जनता पार्टी की हो सकती है, आशुतोष टंडन जीत सकते हैं, अनुराग भदौरिया हार सकते हैं। शांतनु भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शांतनु, ये सीट भी हालांकि भारतीय जनता पार्टी के लिए एक, एक सेफ सीट है, लेकिन यहां से अनुराग भदौरिया को उतारना, जो कि जमीनी अगर हम ये कहें कि कोई होल्ड रखते हैं, लखनऊ से वो आते भले ही हों, लेकिन जनता के बीच में एक मजबूत कैंडिडेट के सामने उन्हें उतार देना क्या एक सही फैसला रहा सपा का?
आशुतोष टंडन जी एक पुराने नेता हैं और उन्होंने मंत्री रहे पूरे पाँच साल और अच्छा कार्यकाल रहा। और जो मंत्री लखनऊ से ही सीट होती है उनके पास ये एक सहूलियत होती है कि अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी जाना आसान होता है। तो और जितनी मेरी जानकारी है वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में भी अच्छा समय बिताते थे। हेल्थ रहा उनके पास, अलग अलग मिनिस्ट्री रही, एमएसएमई रही उनके पास। और हमें पता है कि कैसे उस सीट पे समाजवादी पार्टी ने पहले आगे पीछे, अंत में बिल्कुल अनुराग भदौरिया जी को, और उनका फिर चैनल में भी आना उनका बंद हो गया। तो मेरे ख्याल से ये अच्छा डिसीजन नहीं था आ, सपा की तरफ से, वहां पे वो और कैंडिडेट को दे सकते थे। और मेरे ख्याल से सीट बहुत आराम से आशुतोष जी निकाल देंगे, जैसी मुझे सीट की समझ है।
भुवन जी, आपकी कोई प्रतिक्रिया इस पर?
देखिए, समाजवादी पार्टी ने बहुत चिंतन मनन करके इस बार कैंडिडेट दिए हैं और मैं कहता हूं जो भी कैंडिडेट दिए हैं उसमें बहुत अच्छा हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का फैसला है। और निश्चित तौर पे आप देखेंगे जब कल ये परिणाम, अभी तो Exit Poll है, आप खुद कह रही है, पूरा देश जानता है, लेकिन जब ये परिणाम आएंगे तो आपको लगेगा कि हर चीज पे बड़ा मंथन और चिंतन करके समाजवादी पार्टी ने कैंडिडेट देने का काम किया है।
ठीक है भुवन जी, आपकी राय हो सकती है। रोहन दुआ भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। रोहन, आपको क्या लगता है कि एक वो नेता जो बहुत सालों से एक्टिव Politics में है, चुनाव लड़ भी रहा है, कार्यकर्ताओं के बीच में जाता भी है, पार्टी के लिए भी काम कर रहा है, और एक ऐसे नेता को उनके सामने लाकर खड़ा कर देना जो एक्टिव Politics में तब ज्यादा नजर आते हैं जब चुनाव नजदीक आते हैं, क्या ये एक मुश्किल मुकाबला था आशुतोष टंडन के लिए या है?
बिल्कुल नहीं नहीं, ये ये मैं कहूँगा एक केक वॉक था उनके लिए, रेड कारपेट पे वॉक करते हुए जा रहे हैं। आशुतोष टंडन वो नेता हैं कदावर जिन्होंने अपने पिताजी से Politics सीखी। उनके पिताजी को गवर्नर भी रहे, वो अनफॉर्चुनेटली कोविड के दौरान उनकी मौत हो गई, लेकिन जिस तरीके की Politics आशुतोष टंडन ने लखनऊ में करी है वो इसलिए जाने जाते हैं कि लखनऊ में अगर राजनाथ सिंह जी को हम बुलंदी की आवाज़ से पहचानते हैं कि लखनऊ की गंगा जमुना तहजीब जो है वो उनसे पहचानी जाती है, तो आशुतोष टंडन उस गंगा जमुना तहजीब को आगे पहुंचाने वाले नेता हैं जो ब्रजेश पाठक के साथ में दोनों ब्राह्मण को भी, काडर को भी उन्होंने संभाला और राजपूत को भी। और अगर मैं लखनऊ की जिस सीट पे वो खड़े हैं मैं बात करूं तो मैं आपको ये भी बता दूं कि वहाँ से जिस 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 कंस्टिट्यूंसी से वो आते हैं उन्होंने पिछले कोविड के दौरान कम से कम बीस हज़ार ऐसे कोविड के पेशेंट हैं जिन्होंने उन्होंने पर्सनली जाके आ, सेवाएं दी हैं, और मैं खुद वहाँ पे मौजूद था उस दौर में जब कोविड हुआ। और जहाँ तक भदौरिया साहब की सवाल बातचीत है, वो स्पोक्स पर्सन एक बड़े अच्छे रहे हैं समाजवादी पार्टी के। उनको अखिलेश यादव ने 2015 15-17 के बीच में स्पोर्ट्स मिनिस्टर का भी एक दर्जा दिया, जबकि वो चुनाव भी नहीं लड़े थे। तो पहली बारी ये चुनाव वो 2017 में लड़े और वो हार गए, और उसके बाद अब अब फिर से उतारा गया, और मुझे तो लगता नहीं कि पाँच साल में वो कंस्टिट्यूंसी में कभी एक बार भी गए थे। तो उसका जो फ़ायदा है TV पे आने का और स्पोक्स पर्सन का, और मुझे लगता है जो फील्ड में जाके आशुतोष टंडन रहे हैं उसका तो बेनिफिट हमेशा उन्हीं को रहे।
आपने बिल्कुल ठीक कहा, TV की दुनिया एक अलग दुनिया है और जो नेता जमीन पर बहुत काम करता है और जनता के बीच में दिखाई देता है उसकी पहुंच ज्यादा बढ़ जाती है। आइए कुछ और सीटों की बात कर लेते हैं जल्दी जल्दी। शाहजहांपुर का जिक्र कर लेते हैं, जहां से योगी सरकार के एक और मंत्री सुरेश खन्ना चुनावी मैदान में और इन्हें टक्कर दे रहे थे समाजवादी पार्टी की ओर से तनवीर खान। अब शाहजहांपुर में जो कि मुस्लिम बहुल इलाका भी कुछ लिहाज से कहा जा सकता है, एक बड़ा वोट बैंक वहां पर मुस्लिमों का भी है, इसलिए तनवीर खान के नाम का सिलेक्शन किया गया। लेकिन सुरेश खन्ना Exit Poll के मुताबिक तो जीत दर्ज करते हुए नजर आ रहे हैं। मैं फिर कह रही हूँ ये Exit Poll है, एग्जैक्ट जो जनता का फैसला है वो कल आपके सामने आएगा, उसमें भी बहुत ज्यादा इंतजार नहीं बाकी है। लेकिन इस वक्त हम Exit Poll आपको दिखा रहे हैं। गाजियाबाद की बात कर ले, गाजियाबाद अगेन एक ऐसी सीट है जहां पर अतुल गर्ग भारतीय जनता पार्टी के नेता जो लगातार लोगों के बीच में रहे, अपनी अच्छी पकड़ रखते हैं, कार्यकर्ताओं के बीच में पसंद किए जाते हैं, एक ऐसे नेता के तौर पर अतुल गर्ग। और मैंने जितनी बार उनसे बात की, उतनी बार उनकी बातों में वो कॉन्फिडेंस भी झलक रहा था। इनका मुकाबला विशाल वर्मा से, लेकिन जीत अतुल गर्ग की गाजियाबाद में होती हुई नजर आ रही है। अब महाराजपुर की भी बात कर लेते हैं। सतीश महाना, भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार सतीश महाना, जिनका मुकाबला फतेह बहादुर सिंह से, लेकिन महाराजपुर सीट भी भारतीय जनता पार्टी के पास जाती हुई नजर आ रही है। कम से कम फिलहाल जो हम बीजेपी की तीस सीटों की बात कर रहे हैं, उनमें से ज्यादातर सीटें ऐसी हैं जहां पर बीजेपी को बहुत टफ फाइट नहीं मिल रही है। आ, कुछ सीटें तो वाकई में ऐसी है जो आप केक वॉक कह सकते हैं। आ, हमारे साथ हर्षवर्धन जी जुड़े हुए हैं। हर्ष जी, आ, अब महाराजपुर सीट की बात कर लें या गाजियाबाद सीट की बात कर लें, तो ये वो चेहरे हैं जो लोगों के बीच में रहते हैं, कार्यकर्ताओं के बीच में पहचान होना और उसके बाद डोर टू डोर कनेक्ट होना, क्या ये कैंडिडेट सिलेक्शन इन नेताओं की अपनी ताकत, पार्टी की ताकत बन रही है?
देखिए, अब सतीश महाना के संदर्भ में बात करेंगे तो वो एक बड़े नेता हैं, मंत्री रहे और सतीश महाना का अपना एक प्रभाव क्षेत्र है, तो ऐसी कोई स्थिति नहीं थी कि उनका टिकट काटा जाता। और एक जो बड़ी बात होती है, जो हम लोग गोपाल टंडन के संदर्भ में भी कह रहे थे, हालांकि गोपाल जी टंडन जो लाल जी टंडन की विरासत है उसको ज़्यादा लेकर आगे बढ़े हैं, अलग से उन्होंने कोई छाप छोड़ी हो ये मैं कम से कम नहीं मानता हूँ लखनऊ पूर्वी में, लेकिन उनका प्रभाव है, उस प्रभाव को वो करते हुए बहुत आसानी से सीट निकालते दिखते हैं। सतीश महाना का अपना प्रभाव बहुत ज़्यादा है और जो कानपुर की सीटें हैं जिसमें भारतीय जनता पार्टी को कोई मुश्किल नहीं आने वाली है, उसमें ये सीट भी है जिसमें सतीश महाना आसानी से सीट निकाल लेंगे।
लेकिन कानपुर की एक और सीट की हम बात कर लें जहां से अग्रवाल बड़े फेमस नेता हैं, अब वो उनके बारे में तो यहां तक चर्चा थी कि अब वो किसी भी पार्टी से लड़ जाएं, जीत तो उन्हीं की होगी। अब वो बीजेपी से लड़ रहे हैं तो बीजेपी के खाते में सीट, सपा से लड़ते तो सपा के खाते में। हर्षी
नहीं, मुझे लगता है कि आ, ऐसी सीटें तो बड़ी कम हैं जिसमें नेता कोई तय करता है कि वो चला जाएगा, वरना हमने बड़े बड़े नेताओं को पार्टी छोड़ने के बाद सीट बदलते हुए नहीं देखा। लेकिन हाँ, ये ठीक बात है कि जब किसी नेता का अपना आधार होता है और उस आधार के साथ वो किसी पार्टी के जिसके पास अपना एक पक्का वाला वोट बैंक है उसके साथ जुड़ते हैं, तो उनकी जीत थोड़ी आसान होती जरूर दिख जाती है।
और इसी टक्कर की अब हम बात कर लेते हैं, क्योंकि अगली सीट जो हम दर्शकों के सामने रखने वाले हैं वहां पर कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है। हम बात कर रहे हैं पथरदेवा सीट की, जहां पर सूर्य प्रताप शाही भारतीय जनता पार्टी के नेता चुनावी मैदान में, इनका मुकाबला ब्रह्मशंकर त्रिपाठी से, और ये टक्कर कांटे की नजर आ रही है। शांतनु हमारे साथ जुड़े हुए, मैं आपका रिएक्शन लूं, लेकिन उससे एक और पहले ये थाना भवन सीट की भी हम बात कर लें, क्योंकि ये वो सीट है सुरेश राणा जो कि एक और पोस्टर बॉय है भारतीय जनता पार्टी के लिए। बार बार जब भी अब हिंदुत्व की बात होती है सुरेश राणा का नाम आता है, और ऐसे में मुकाबला थाना भवन में हिंदू वर्सेस मुस्लिम भी करने की कोशिश हुई। सुरेश राणा एक तरफ और दूसरा अशरफ अली समाजवादी पार्टी की ओर से चुनावी मैदान में, और टक्कर यहां कांटे की नजर आ रही है।
शांतनु, इन दो सीटों की बात करें उससे पहले ये एक बिग पिक्चर आपके सामने रख दे। अभी तक हमने जितनी सीटें दिखाई, योगी आदित्यनाथ की, केशव प्रसाद मौर्य की सिराथू सीट, मथुरा से श्रीकांत शर्मा, जौनपुर, बिलासपुर, लखनऊ कैंट, लखनऊ पूर्व, शाहजहांपुर, गाजियाबाद और महाराजपुर, इन सीटों पर तो कोई चुनौती नहीं, लेकिन पथरदेवा और थाना भवन ये दो सीटें ऐसी है शांतनु जहां पर टक्कर कांटे की है, आसान नहीं होगी, जीत किसी भी तरफ जा सकती है।
देखिए <clears throat> सुरेश राणा जी से जब मैं अपनी किताब लिख रहा था तो गन्ने वाला जो मेरा चैप्टर था उसके लिए बहुत बार मिलना हुआ। मैंने कमी मंत्री देखे हैं जिन्हें अपने विभाग के बारे में आंकड़ों से लेकर क्या-क्या हुआ है उतनी जानकारी हो। तो अगर ऐसा नेता हारता है तो मेरे ख्याल से वो डेमोक्रेसी के लिए, विकास के लिए अच्छी बात नहीं होगी। हाँ, वहाँ पे कुछ ऐसी समीकरण हो सकती है मुस्लिम मतदाताओं की, जाट मतदाताओं की, जो उनके अगेंस्ट में जाए, लेकिन मुझे ऐसा लगता नहीं, क्योंकि वो गन्ना मंत्री रहे और उनका पश्चिम में दौरा लगातार बना रहा, क्योंकि पश्चिमी गन्ना बेल्ट है तो उनका जमीन से जुड़ाव बना रहा। और गन्ना क्योंकि मुख्यमंत्री का भी खास,
लेकिन इससे ठीक उलट जो हमारे संवाददाताओं ने हमें राय पहुंचाई है शांतनु, वो राय ये कहती है कि सुरेश राणा उन मंत्रियों में से हैं जो शायद अपनी जीत को लेकर बहुत ज्यादा आश्वस्त हो गए थे और पांच साल वो बहुत ज्यादा लोगों के बीच में नहीं रहे, और इसलिए, और जो एक मुस्लिम फैक्टर आप कह रहे हैं उसे भी हम ऐड करेंगे, तो ये हो सकता है उन्हें अपने विभाग की बहुत जानकारी हो, लेकिन क्या कार्यकर्ताओं के बीच में और वहां की जनता के बीच में भी वो इतने ही पॉपुलर थे?
देखिए, वो दिक्कत होती है। मैंने कहा अगर आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी लखनऊ से दूर है तो वहाँ जाना मुश्किल होता है कई बार, क्योंकि एक पूरा विभाग चलाना भी और उसमें तारतम्य बैठाना मुश्किल होता है। लेकिन क्योंकि उनकी गन्ना बेल्ट में ही थी और वो वेस्ट से ही आते हैं और वेस्ट ही गन्ना बेल्ट है, तो जितनी मेरी जानकारी है मैं उनसे कम से कम दस बार वेस्ट में उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में मिला हूँ पिछले पाँच साल में। सूर्य प्रसाद शाही जी की टिकट का जितना मुझे आइडिया है वो क्योंकि उनकी एज ज़्यादा है और वो जा नहीं पाते थे और वो टिकट बदलने की भी बात चल रही थी, लेकिन क्योंकि वो पुराने नेता हैं इसलिए टिकट दी भी गई। तो वो टिकट जितना मैं जब पूर्वांचल में रहा और वहाँ पे अरविंद मेनन और लोगों से बात हुई कि तो उस टिकट में थोड़ा था आगे पीछे, आ, लेकिन काम उन्होंने भी एग्रीकल्चर के क्षेत्र में अच्छा किया है। देखना है अब कैसा आएगा कल नतीजा।
ठीक है, एक एक छोटा सा रिएक्शन भुवन जी, आ, ये आ, अगर थाना भवन सीट की बात करें, किसानों का आंदोलन आप लोगों के फेवर में चला गया या आप लोगों का ये हिंदू मुस्लिम समीकरण ये आपके फेवर में चला गया, आ, अशरफ अली को यहाँ पर एज अगर दिख रही है या ये टक्कर कांटे की दिखाई दे रही है, तो आप आप इसके पीछे वजह क्या समझ रहे हैं?
देखिए, मैं कहना चाहता हूँ, पहले जो आपने विषय दिया उससे मैं आपके सहमत हूँ और दूसरे वाले विषय से मैं आपके सहमत नहीं हूँ। पहला जो विषय आपने कहा कि किसानों का, बिल्कुल मैं कहना चाहता हूँ स्पष्ट रूप से आपसे कि किसानों की नाराजगी भारतीय जनता पार्टी के प्रति बहुत ज्यादा थी। और रही बात समर्थन की, तो इस बार समर्थन ये जो चुनाव जिस पिच पे भारतीय जनता पार्टी हमें खिलाना चाहती थी उस पिच पर हम खेलने को गए ही नहीं। हमने केवल जो मुद्दा लड़ा है वो किसानों का, युवाओं का, मजदूरों का, विद्यार्थियों का, मातृशक्ति का, इनके मुद्दे बनाए और उन्हीं के मुद्दों को लेकर माननीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में हम चुनाव पर गए। और आपको निश्चित तौर पर मैं कहना चाहता हूँ।
ठीक बात है, जब 80 और 20 की बात हुई तो उसका फॉर्मूला सबने अपने अपने तरीके से समझाने की कोशिश की। स्वामी प्रसाद मौर्य भी आए, अखिलेश यादव भी आए, फिर उन्होंने पिचासी पंद्रह की बात की, ये फॉर्मूला भी समझाने की कोशिश हुई। अब जनता ने कौन सा फॉर्मूला समझा और कौन सा बटन दबाया, ये कल नतीजों में साफ हो जाएगा। यूपी में बीजेपी की 30 VIP सीटों में से 12 सीटों का हाल हमने आपको दिखा दिया है। बीजेपी इन सीटों को आसानी से जीत रही है, लेकिन दो सीटें ऐसी है जहां पर लड़ाई कांटे की है। ये सिर्फ Exit Poll है, मैं फिर कह रही हूं, असल नतीजे कल आएंगे जब ईवीएम खुलेगा और वोटों की गिनती शुरू होगी। तो इस वक्त Exit Poll आप india tv पर देख रहे हैं, जो बीजेपी की 30 स्ट्रांग होल्ड वाली सीटें हैं वो आपके सामने रख रहे हैं। जल्दी से आपको इलाहाबाद की भी सीटें बता देते हैं। सिद्धार्थनाथ सिंह चुनावी मैदान में उन्हें आ, मुकाबला दे रही हैं और कड़ा मुकाबला दे रही है ऋचा सिंह, क्योंकि टक्कर कांटे की है। सिद्धार्थनाथ सिंह के लिए ये लड़ाई आसान नहीं होने वाली है। अगली सीट भी जल्दी से बता देते हैं, इलाहाबाद पश्चिम के बाद इलाहाबाद दक्षिण, जहां से नंद गोपाल नंदी चुनावी मैदान में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार रईस चंद्र शुक्ला समाजवादी पार्टी की ओर से यहां पर भी टक्कर कांटे की है। इसके अलावा इलाहाबाद की एक सीट जो रह जाती है, हर्षी मुझे कह रहे थे कि आपने उत्तर क्यों नहीं बताया, तो इलाहाबाद की पूरी स्थिति जल्दी से एक छोटा सा रिएक्शन आपसे।
आ, नहीं, मुझे लगता है कि इलाहाबाद की अगर हम बात करते हैं तो सबसे जो स्ट्रांग सीट है वो इलाहाबाद उत्तरी है और उसके बारे में ये कहा जाता है कि कोई भी वहाँ से खड़ा हो जाए तो जीत जाता है। और उस सीट पे चार बार अगर विधायक रहे तो तीन विधायक रहे। राजेंद्री वाजपेयी कांग्रेस की दिग्गज नेता रही, वो चार बार रही। चार बार नरेंद्र सिंह गौर, वो उच्च शिक्षा मंत्री रहे, वो वहां से रहे। चार बार अनुग्रह नारायण सिंह रहे हैं जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, अलग अलग दलों से वो रहे, जनता दल से रहे, फिर दूसरे दलों से रहे, अभी कांग्रेस से रहे। और अभी वहां से हर्षवर्धन वाजपेयी हैं जो राजेंद्री वाजपेयी के पोते हैं, यानी अशोक वाजपेयी के बेटे, वो अशोक वाजपेयी जो 30 साल तक कांग्रेस के जिलाध्यक्ष रहे, फिर बसपा में गए, अभी भाजपा में हैं। जो नंदी जी की और सिद्धार्थनाथ सिंह की सीट है, इसमें एक डिफरेंस है। नंद गोपाल गुप्ता नंदी जो बसपा से आए, कांग्रेस से आए या भाजपा में है, लेकिन बीजेपी के वर्कर्स के साथ उनका गजब का तालमेल है और वो सीट मुझे बहुत स्ट्रांग दिखती है। पश्चिमी सीट पर सिद्धार्थनाथ सिंह निष्क्रिय रहे, जो मंत्री के तौर पर उनको प्रभाव छोड़ना था वो नहीं छोड़ा। और ऋचा सिंह चूंकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय की जो महिला छात्र संघ अध्यक्ष रही, तो
और कोविड के टाइम पर ये अनुभव भी रहा कि जिस तरीके से सिद्धार्थनाथ सिंह को करना चाहिए था काम, शायद उस उतना उस हद तक रहा नहीं।
लेकिन लेकिन मीनाक्षी बस ये मैं जोड़ूं कि बाद में वो सेंटिमेंट, और चूंकि समाजवादी पार्टी ने वहां पहले दूसरे को टिकट दे दिया था, बड़ा फिर विरोध हुआ, फिर से ऋचा सिंह को टिकट दिया, तो ये एक मोमेंटम जरूर क्रिएट हुआ है, लेकिन सिद्धार्थनाथ सिंह भी ये सीट आसानी से जीतते दिख रहे हैं।
हाँ, और जब हर्ष ये कह रहे हैं तो मैं दर्शकों की जानकारी के लिए बता दूं, क्योंकि इसी इलाके से आते हैं इसलिए इतने कॉन्फिडेंस के साथ ये कह पा रहे हैं कि हमारा Exit Poll जो है यहाँ की लड़ाई को ठीक ठीक दिखा रहा है। बीजेपी की VIP सीट की जो स्थिति हम आपको बता रहे हैं, अब जल्दी से बात कर लेते हैं छाता और मनकापुर सीट की स्थिति क्या है। चौधरी लक्ष्मी नारायण सिंह भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट, छाता से चुनावी मैदान में ठाकुर तेजपाल सिंह और लड़ाई कांटे की यहां पर नजर आ रही है। जल्दी से दूसरी सीट भी दिखाए, यहां पर क्या मनकापुर में रमापति शास्त्री, आ, इनका मुकाबला रमेश चंद्र से, भारतीय जनता पार्टी के लिए यहां पर जीत नजर आ रही है। यहां फिलहाल कोई कांटे की टक्कर नहीं है, जीत बीजेपी के खाते में। अगली तीसरी सीट आगरा कैंट की बात कर लें, पश्चिम की कुछ सीटें ऐसी हैं जहां पर किसान आंदोलन का असर दिख भी रहा था और नहीं भी दिखा, उनमें से आगरा कैंट भी एक सीट ऐसी है। डॉक्टर जीएस धर्मेश यहां से जीतते हुए नजर आ रहे हैं। कुंवर चंद वकील, इन्हें चुनौती फिलहाल Exit Poll के आंकड़ों में तो नहीं ऐसा नजर आता। भारतीय जनता पार्टी के लिए जीत तय है। मुजफ्फरनगर अगली सीट की बात करें जो लगातार चर्चा का केंद्र रही, यहां पर जातिगत समीकरण चर्चा में रहे, जाट वर्सेस मुस्लिम करने की कोशिश भी हुई, लेकिन क्या ये फैक्टर यहां काम किया? कपिल देव अग्रवाल भारतीय जनता पार्टी की ओर से चुनावी मैदान में, सौरभ स्वरूप बंसल फैक्टर काम किया क्योंकि लड़ाई कांटे की दिखाई दे रही है। संजीव जी, मुजफ्फरनगर की हम बात सबसे पहले कर लेते हैं। मुजफ्फरनगर की लड़ाई, यहां पर यह कहा जाता है कि समाजवादी पार्टी और आरएलडी का गठबंधन बड़ा तगड़ा है, लेकिन इसी को ठीक उलट भारतीय जनता पार्टी ये कहने की कोशिश करती रही है बड़ा ही अननेचुरल गठबंधन है, लड़ाई कांटे की दिखाई दे रही है। आपका असेसमेंट क्या कहता है?
देखिए, ये ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये 2013 से लगातार सुर्खियों में है और काफी हद तक 2014 में जो बीजेपी की एक अभूतपूर्व जीत हुई थी और वो 17 और 19 में हमने उसको रिपीट होते हुए देखा। तो एक इस कॉन्स्टिट्यूएंसी की एक भूमिका रही है, क्योंकि सपा की जो बदनामी हुई है, जो उन पे आरोप लगे कम्युनल होने के, मुस्लिम परस्त होने के, उसकी वो चर्चा तो बहुत पुरानी है, लेकिन उसको नई हवा यहाँ पे हुए दंगों की वजह से मिली थी। और उसके बाद से जो एक ट्रेडिशनल वेस्टर्न यूपी में हमने देखा था कि एक ट्रेडिशनली जाट और मुस्लिम वोट का इस तरह से विभाजन नहीं हुआ था जिस तरह से 2014 और 17 और फिर 19 में हमने देखा। इस बार कहीं ना कहीं उस कोशिश ये की गई है कि जाट और मुस्लिम वापस बीजेपी के सामने एकजुट होके एक मोर्चा बना के खड़े हों। ये सारी बातें पॉलिटिकली इनकरेक्ट लगती हैं, अच्छी नहीं लगती सुनने में, करने में, लेकिन ये जमीनी यथार्थ है। तो अब वो कंसोलिडेशन कितना हुआ है, कितना जाट वोट बीजेपी के साथ जो खड़ा रहा है। आप देखिए अजीत सिंह, जयंत चौधरी एक से एक दिग्गज पिछले चुनावों में हारे वहां पांच सात साल जो चुनाव हुए। तो इस बार जाट कंसोलिडेशन कितना हुआ है? बीजेपी के समर्थकों का मानना है कि बहुत ज्यादा नहीं हुआ, अभी भी अच्छे तबके में जाट वोट बीजेपी के पक्ष में जाए।
आपने आपने जिस तरफ इशारा किया, Exit Poll भी वही इशारा कर रहा है, उतना कंसोलिडेशन जाट वोटों का बीजेपी की तरफ नहीं दिखाई दे रहा, तभी तो ये टक्कर।
तो लेकिन देखिए, लेकिन अल्टीमेट इशारा कल ही समझ में आएगा।
हाँ,
मेरा मानना है कि जाट कंसोलिडेशन जयंत चौधरी के साथ भी हुआ है, क्योंकि जाटों के एक बड़े तबके में ये मान्यता बन गई थी कि हमारा माई बाप कोई नहीं रहा। कुछ भी कहिए, चौधरी चरण सिंह की विरासत का चाहे वो नॉस्टैल्जिया ही है, सिर्फ एक पुरानी लोककथा की तरह ही उसके प्रति आ सकती है या प्रेम है, लेकिन वो भी एक फैक्टर है ग्राउंड पे कि भाई अब हमारे बड़े नेता संजीव बलियान बहुत जुझारू नेता है, आ, बहुत ऊर्जावान और नौजवान नेता है, लेकिन एक जो लेगेसी है चरण सिंह की, तो कहीं ना कहीं उसको रिवाइव करने की भी जाटों के मन में एक भाव दिखा,
अब अब वो लेगेसी जयंत चौधरी कितना आगे तक ले जा पाए हैं वो तो नतीजों में ही रिफ्लेक्ट होगा और उसके लिए हमें कल तक का इंतजार भी करना होगा।
पता नहीं।
और आइए अब बात कर लेते हैं कुछ और सीटों की। बीजेपी की VIP सीटों में से एक बदायूं सीट, ये बिग पिक्चर आप देख रहे हैं और अब सीट आप देखिए बदायूं की, महेश चंद्र गुप्ता भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार, इनका मुकाबला रईस अहमद से, यहां पर भी भारतीय जनता पार्टी की जीत दिखाई दे रही है। इसके पीछे कारण क्या, आगे विश्लेषण करेंगे। अगली सीट की बात करें, अगली सीट है हस्तिनापुर। दिनेश खटीक यहां पर चुनावी मैदान में और इनका मुकाबला समाजवादी पार्टी के नेता योगेश वर्मा से, यहां पर लड़ाई कांटे की दिखाई दे रही है। एक और सीट आपके सामने रखते हैं अतरौली। अतरौली में लड़ाई कैसी है आप देखें, संदीप सिंह भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार, वीरेश यादव क्या इन्हें टक्कर दे पा रहे हैं? Exit Poll में तो ऐसा नजर नहीं आता, संदीप सिंह यहां से जीतते हुए नजर आ रहे हैं। एक और सीट, उसके बाद फिर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। चंदौसी, चंदौसी से गुलाब देवी और विमलेश कुमारी के बीच में लड़ाई और यहां पर जीत गुलाब देवी की फिलहाल नजर आ रही है। तो चार सीटों की बात हमने कही। चलिए पट्टी एक और सीट दिखा देते हैं, यहाँ की स्थिति क्या कहती है। Exit Poll के मुताबिक राजेंद्र प्रताप सिंह और राम सिंह के बीच की टक्कर कांटे की दिखाई दे रही है। ये पट्टी का समीकरण, कांटे की टक्कर Exit Poll के लिहाज से नतीजे कल, लेकिन आज चर्चा के लिए कांटे की टक्कर। रोहन, आपको क्या लगता है ये ये कांटे की टक्कर क्यों राजेंद्र प्रताप सिंह और राम सिंह? पट्टी की बात कर ले,
नहीं, मैं तो इनफैक्ट ये कहूँगा कि ये इजी केक वॉक होना चाहिए, थोड़ा सा डिसएग्री करूँगा। और और इनफैक्ट आपने जो अतरौली की दिखाई है,
ये केक वॉक किसके लिए, बीजेपी के लिए या एसपी के लिए?
नहीं बीजेपी के लिए। देखिए ये केक वॉक इसलिए भी है क्योंकि ये एक ऐसी सीट है जहाँ पे तीन बारी खुद बीजेपी के दो नेता बार बार गए हैं। केशव प्रसाद मौर्य भी वहाँ पे कैंपेन करने गए हैं और योगी आदित्यनाथ भी खुद कैंपेन करने गए हैं। और जितना जब कैंपेन बन रही थी, चार्ट बन रहा था, तो मैंने काफ़ी बारी इस इसी सीट का अध्ययन किया कि क्यों बार बार जा रहे हैं। और ये ज़रूरी नहीं होता कि सीट फंसी हुई हो तभी मुख्यमंत्री या उप मुख्यमंत्री जाते हैं। इनफैक्ट कि उप उप मुख्यमंत्री की सीट पे खुद जहाँ से केशव मौर्य लड़े वहाँ से तो योगी आदित्यनाथ एक बारी भी नहीं गए और सिर्फ लास्ट दिन जाके अमित शाह गए। और लोग ये कहते रहते थे कि सिराथू एक फंसी हुई सीट है, मुझे जबकि वहाँ पे जाके भी उल्टा ही लगा। तो इस सीट पे तीन बारी जाना मुख्यमंत्री का और उप, उप मुख्यमंत्री का भी जाना सिर्फ ये दिखाता है कि कितना उनको विश्वास है अपने नेता पे। और अगर मैं इससे पिछले वाली सीट की भी आपकी बात करूँ, आप अतरौली भी बिल्कुल मैं अतरौली पे ही आना चाह रहा था।
अतरौली, चंदौसी और हस्तिनापुर।
अतरौली पे मैं इसलिए आना चाह रहा हूँ क्योंकि मैं खुद वहाँ पे चार दिन लगा के आया हूँ। कल्याण सिंह के जो ग्रैंडसन हैं वो उस समय के 2017 और 21 की सरकार जो रही, 22 की सरकार जो रही है, उसमें यंगेस्ट मिनिस्टर हैं संदीप सिंह, आ, और और बाहर से बढ़ के आए हैं लंदन से। और मैं वहाँ पे जब आ, गया अतरौली में, आप मानेंगी नहीं मीनाक्षी की कल्याण सिंह की जो आ, पत्नी है वो आज भी आज भी इतने सालों के बावजूद भी अपनी पति की देहांत होने के बाद, वो एक अलग विषय है, वो अपने ही गांव में रहती हैं। और जो गांव में वहाँ पे जो प्रेम है लोधी राजपूत समाज का, एलआर जिसे कहते हैं यूपी में, वो आज भी कल्याण सिंह को ही दावेदार मानता है कि अयोध्या में जो राम टेम्पल मूवमेंट हुई वो इन्हीं के कारण ही, क्योंकि इन्होंने इतना बड़ा बयान दिया और अंग्रेजी में उनका बयान है अभी तक वो चलता है, no apology no guilt and no repentance, कि उन्होंने क्यों नहीं वहाँ पे गोली चलाई जब बाबरी को हटाया गया। तो वो जो प्यार है वो आज भी संदीप के साथ में बरकरार है। वो भले ही केक वॉक वाली सीट हो, लेकिन ये भी उतनी ही केक वॉक वाली सीट है बीजेपी के लिए। और तीन बारी आगे मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री जाते हैं तो वो सिर्फ उस उसका हौसला बढ़ाने ही जा रहे हैं अपने प्रत्याशी का।
ठीक है, हम कुछ और सीट की बात कर लेते हैं। चित्रकूट, शिवपुर, वाराणसी दक्षिण, उत्तर, गाजीपुर, इटवा और फेफना, ये सीटें रह जाती हैं। इसमें हम पहले वाराणसी की बात करें, उससे पहले शिवपुर और चित्रकूट की स्थिति सामने रख लेते हैं। चित्रकूट की लड़ाई क्या कहती है? यहाँ का Exit Poll कहता है कि चंद्रिका उपाध्याय और समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार अनिल प्रधान के बीच में कांटे की टक्कर है। चंद्रिका उपाध्याय के लिए ये लड़ाई चित्रकूट की इतनी आसान नहीं होने वाली। शिवपुर की भी बात कर लेते हैं। शिवपुर में Exit Poll ये कहता है कि अनिल राजभर और अरविंद राजभर, अरविंद राजभर जो कि एसबीएसपी के नेता हैं, चुनावी मैदान में हैं, आप जानते हैं इनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड क्या है, इनके पिता को भी आप जान रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के लिए ये जीत अनिल राजभर के खाते में, अब ये एक सेटबैक हो सकता है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। अब वाराणसी की भी बात कर लेते हैं। वाराणसी में आप जानते हैं आखिरी चरण में मतदान हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद तीन दिन के वहां पे दौरे पर रहे। उन्होंने दक्षिण में ही कैंपेनिंग भी किया। रोड शो की जो तस्वीरें आपने देखी, डॉक्टर नीलकांत तिवारी और कम, कामेश्वर दीक्षित के बीच में लड़ाई, भारतीय जनता पार्टी की जीत यहां पर दिखाई दे रही है। हालांकि ऑन ग्राउंड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे से पहले ये चर्चा जरूर चल रही थी कि आ, मोदी योगी तुझसे बैर नहीं, लेकिन नीलकांत तिवारी तेरी खैर नहीं। ये हमारे संवाददाताओं ने ही हमें जानकारी दी। हम इस पर आगे विश्लेषण करेंगे। लेकिन वाराणसी दक्षिण के बाद एक और सीट की बात कर ले, वाराणसी उत्तर, रविंद्र जायसवाल भारतीय जनता पार्टी के, समाजवादी पार्टी की ओर से अशफाक और जीत भारतीय जनता पार्टी की। जल्दी से इस पर एक रिएक्शन लेते हैं। के के शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं, भारतीय जनता पार्टी के स्पोक्स पर्सन है।
वाराणसी की बात कर लेते हैं शर्मा साहब। लड़ाई जो है भारतीय जनता पार्टी जीती दिखाई तो दे रही है, लेकिन कई ऐसे रिएक्शंस हमें ऑन ग्राउंड मिले जिसमें ये लगा कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर कैंपेनिंग करने नहीं पहुंचते तो शायद वाराणसी दक्षिण और उत्तर दोनों सीटें फंस रही थी।
देखिए, बहुत सी बातें लोग कहने के लिए कह सकते हैं, इसमें कोई दो मत नहीं। और एक बात बिल्कुल आपको मानना चाहिए कि माननीय प्रधानमंत्री जी का वो संसदीय क्षेत्र है, माननीय प्रधानमंत्री जी का संसदीय क्षेत्र, और वहाँ जिस ढंग से उनके नेतृत्व में विकास के काम हुए हैं, इसके बाद कोई शंका ही सुबह वहाँ नहीं बचती है कि कोई बनारस में एक है कि एक भी सीट भारतीय जनता पार्टी हार सकती है। ये तो दुआ स्वप्न है ये सोचना, क्योंकि वहां पर जन जन में, घर घर में, हर घर हर व्यक्ति के दिल में मोदी जी बसे हुए हैं। आप जब वहां काशी कॉरिडोर का विकास देखेंगे, बेनियाबाग की पार्किंग देखेंगे, आप वहां पर सड़कों का जो कार्य देखेंगे, मैं एक नहीं आपको कई योजनाएं वहां मीनाक्षी जी बता सकता हूं। तो बनारस की सीटों की तो बात बिल्कुल भूल जानी चाहिए। और केवल यही नहीं, उत्तर
लेकिन भुवन जी आपकी बात से इत्तेफाक इसलिए नहीं रख रहे हैं क्योंकि जैसे ही आपने ये कहा कि प्रधानमंत्री मोदी का संसदीय क्षेत्र है, उनके चेहरे पर एक मुस्कुराहट खिलाई। अब ये मुस्कुराहट तंज वाली मुझे लगती है, इसलिए मैं पूछ लेती हूँ भुवन जी, आपको क्यों लगता है कि यहाँ पर ईजी नहीं होगा भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों के लिए?
देखिए, मैं कहना चाहता हूं आपके माध्यम से कि जी भारत जो राजनीति शास्त्र है उसमें स्पष्ट है कि कोई व्यक्ति जीत सकता है, कोई भी हार सकता है। मैं इस देश के दो नेताओं का उदाहरण आपको देना चाहता हूं। सबसे पहले मैं आपको देना चाहता हूं अटल बिहारी वाजपेयी जी का उदाहरण। अटल बिहारी वाजपेयी को माधवराव सिंधिया का कोई योगदान नहीं था भारत की राजनीति में, वो विदेश से पढ़कर आए, उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी को हरा दिया।
थोड़ा सा सामने
अब आइए दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूं।
अच्छा भुवन जोशी जी, आप दूसरा उदाहरण मुझे दें, उससे पहले अगर आप अपनी स्क्रीन ठीक कर लें, क्योंकि आपकी स्क्रीन जो है वो टिल्टेड आ रही है, इसे हम ठीक कर लें तो बेहतर होगा।
मैं मैं जवाब दे दूं, मैं भुवन जोशी जी को जवाब देना चाहता हूं,
हाँ बोले,
एक मिनट, मैं पहले पूरा कंप्लीट कर लूं,
मीनाक्षी जी मैं जवाब देता हूं।
हाँ हाँ बोले।
मैं कंप्लीट कर लूं, कंप्लीट कर लूं, कंप्लीट कर
यहाँ पर दो वरिष्ठ पत्रकार भी बैठे हैं, उनको याद
हाँ एक मिनट एक मिनट, भुवन
लूं, कंप्लीट कर लूं।
होगा निश्चित तौर से शायद।
जी अपनी बात कंप्लीट कर लें, फिर मैं के के शर्मा जी आप ही के पास आ रही हूँ।
और मैं बताना चाहता हूं, मैं मैं बताना, मैं राजनीति
भुवन जी,
हाँ हाँ मैं इतना ही बता दूं, भुवन जोशी जी को शायद इतिहास का पूरा अच्छा जानकारी या ज्ञान भी नहीं है, नहीं तो मैं अभी
शास्त्र के विद्यार्थी को बताना चाहता हूं।
शर्मा जी देखिए ना, मैं
क्लियर कर दूं।
मैं पूरा, मैं मैं और और श्रीमती इंदिरा गांधी जी को राज नारायण जी ने हरा दिया।
उनकी बात पूरी हो जाएगी, बस एक बात रह गई है, बात पूरी कर लें।
तो इस देश में जो कहते हैं कि ये नहीं हार सकता, ये नहीं जीत सकता, ये केवल अहंकार है। और कल ये भारतीय जनता पार्टी का अहंकार टूटने वाला है।
ठीक है, के के शर्मा जी,
मैं जवाब दे दूं। जोशी जी, यहाँ कई वरिष्ठ पत्रकार भी बैठे हैं, शायद उनको उस घटना का याद होगा जब अटल बिहारी वाजपेयी जो है चुनाव हारे थे ग्वालियर सीट में, और वो किस परिस्थिति में हारे थे? इंदिरा गांधी जी की हत्या हुई थी।
और एक तरह का सेंटिमेंट था। ऐसी कोई स्थिति आज उत्तर प्रदेश में नहीं है। आज अखिलेश यादव की स्थिति जो है वो अपने करहल में घिर जो है घिरे हुए हैं। आज एक पूरे चुनाव में दो लाइन उनके दो मुद्दे नहीं गिना पाए जनता के बीच में, सिवाय जो है अपरिपक्व भाषण के अलावा। तो इसलिए आप जिसका उदाहरण दे रहे हैं ना जोशी जी, लोकतंत्र में किसी की हार किसी की जीत संभव हो, जनता के हाथ में होती है, लेकिन उसके साथ परिस्थितियां भी होती हैं, मुद्दे भी होते हैं। तो पहले आप उसका विश्लेषण कीजिए। इतिहास से घटनाएं सुनाई तो जा सकती हैं, लेकिन क्या उस घटना का उस परिस्थिति से कोई सामंजस्य है, इसका भी विश्लेषण करना सीखिए। इसीलिए आप जमीन से बहुत कटे हुए समाजवादी पार्टी है, जिसको आज ये समझ नहीं पड़ रहा है कि क्या करें, इसलिए ईवीएम का बहाना लेके भाग रहे हैं, कहीं पर कहीं आरोप लगा रहे हैं लोगों। मैं तो आप आज भी कह रहा हूं, कल जब जीत होगी मीनाक्षी जी लिख लीजिएगा, मैं आपकी टीवी चैनल पे होऊंगा, ये अपनी हार नहीं मानेंगे, ये हार नहीं मानेंगे।
ठीक है,
उसके मैं कल ही बोला था कि ये भूमिका बना रहे हैं कि हारने के, और ये काम ये दो महीना पहले भी कर चुके हैं कि जब हारेंगे तो हम भूमिका क्या बनाएंगे।
ठीक है सर, ये ये कल की तारीख में तय हो जाएगा कि जो भाषणों का विश्लेषण जनता ने अपनी समझ से किया है वो क्या कहता है, उसने कहां पर बटन दबाया है, नतीजे क्या कहते हैं।
अब इनका ईवीएम भूमिका बन रहा है।
जल्दी से तीन सीट और बचती है, जरा इनका भी जिक्र कर लें। गाजीपुर सदर की बात करें, संगीता बलवंत, डॉक्टर संगीता बलवंत चुनावी मैदान में, जयकिशन साहू समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार, और टक्कर यहाँ पर कांटे की दिखाई दे रही है।
ऋषि ऋषि एपीएन वालों को फोन
इटावा की बात करें, सरिता भदौरिया भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार, सर्वेश कुमार शाक्य समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार, बीजेपी जीत रही है। इसके अलावा फेफना की बात करें, आइए फेफना के नतीजे आपके सामने रख दें। Exit Poll के मुताबिक उपेंद्र तिवारी यहां से जीत सकते हैं, लेकिन टक्कर कांटे की है क्योंकि संग्राम सिंह इन्हें अच्छा कंपटीशन दे रहे हैं। ये समाजवादी पार्टी के। हर्षी, एक छोटा सा रिएक्शन, ये तीन सीट फेफना, इटावा और गाजीपुर।
देखिए, इटावा सीट पर निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी को एज है और गाजीपुर की बात करें तो संगीता बलवंत एक अच्छी नेता के तौर पर उभरी हैं, लेकिन वहाँ के समीकरण अभी बदले भी हैं, तो इतना आसान नहीं होगा। और यही स्थिति फेफना सीट पर है जहाँ से मंत्री उपेंद्र तिवारी हैं। तो अभी तक क्या था कि अंबिका चौधरी और संग्राम यादव की लड़ाई के बीच में यादव मतदाता बहुत बढ़ता था, हालांकि बसपा से भी वहां यादव है, वो कितनी कटौती करेगा तो कांटे की टक्कर है, बिल्कुल ठीक, मुझे भी यही लगता है।
हाँ हाँ कह रहा उठा रहे।
लेकिन लगता है कि चूंकि जिस तरह की स्थिति अंत में बदली है और जिसको हम बार बार कहते हैं ना कि अंत में प्रत्याशी तो दिखा, साथ में मोदी योगी भी दिख रहे थे, तो वो फैक्टर अगर चलेगा तो उपेंद्र तिवारी फिर से विधायक बनते हुए दिखेंगे।
अब देखिए पूरी बिग पिक्चर एक बार मैं आपके सामने रख दूं, क्योंकि जो 30 बीजेपी की VIP सीटों की हम बात कर रहे थे उनमें से 19 सीटें ऐसी हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी जीत दर्ज कर रही है। आप ये जितना भगवा रंग देख रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी इन सीटों पर जीत दर्ज कर रही है। और जितना ये ग्रे आप देख रहे हैं वो वाकई में सीट भी ग्रे उसमें हुई भी है। आप ये समझ सकते हैं कि ये लड़ाई टफ है, चाहे थाना भवन हो, छाता हो, इलाहाबाद दक्षिण और पश्चिम की हम बात कर रहे हैं। आ, ये आ, एक बिग पिक्चर है। देखिए 403 में से 30 सीटें निकालकर इसकी चर्चा करना आ, ये थोड़ा सा कभी कभी बेमानी लगता है, लेकिन ये केवल बीजेपी की सीटें हैं। इससे पहले हमने आपको समाजवादी पार्टी की 30 VIP सीटें भी दिखाई थी और आगे कुछ और सीटों का विश्लेषण हम करेंगे। के के शर्मा जी, एक बार ये बिग पिक्चर जो हम आपको दिखा रहे हैं बीजेपी की VIP सीटें, इनमें से 19 सीटें तो आप जीत रहे हैं, लेकिन कुछ सीटें ऐसी हैं यहाँ पर चुनौती है और अच्छी चुनौती है।
नहीं देखिए, आपका ये जो Exit Poll का ये जो दिखा रहे हैं आंकड़े, यह मीनाक्षी जी एक दिशा दिखाती है। यदि हम 19 सीट जीत रहे हैं तो ये ये मत समझिए कि हम 19 से आगे नहीं जीतेंगे। ये दिशा दिखाती है आपकी Exit Poll. मैं पूरे विश्वास के साथ आपको कह सकता हूं कि जो दिशा आप दिखा रही हैं वो उसी दिशा में हम आगे बढ़ते हुए 19 से कहीं ज्यादा सीटें, जो महत्वपूर्ण सीट आप दिखा रहे हैं वो हम जीतेंगे, क्योंकि ये जीत की दिशा दिखा रही है, हमारे बढ़त की दिशा भी दिखा रही है।
ठीक है के के शर्मा जी, हम तो आपको शुभकामनाएं दे सकते हैं, आपको भी और भुवन जोशी जी को भी हम शुभकामनाएं दे सकते हैं।
और 300 से ज्यादा ज्यादा सीट लेके हम सरकार बनाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल।
आप लोगों ने अच्छा चुनाव लड़ा, अब नतीजों का इंतजार आप भी करिए, हम भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।